मध्यप्रदेश 3 जून 2019 सोमवार, मध्यप्रदेश की आज की बड़ी खबरें। दोस्तों स्वागत है आपका Gyan Mitram News चैनल में। मैं हूं आपका ज्ञान मित्र Kuldeep pandey. दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं मध्यप्रदेश की आज के 3 जून 2019 सोमवार की आज की बड़ी खबरों के बारे में। कौन कौन सी खबरें निकल के आ रही हैं और क्या है पूरी जानकारी जानने के लिए इस वीडियो को अंत तक अवश्य देखें। और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस तरह का अपडेट न्यूज़ सबसे पहले प्राप्त करने के लिए हमारे Gyan Mitram News चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन दबा दें, जिससे इस तरह का अपडेट न्यूज़ आप तक तुरंत पहुंच पाए और आप उनसे लाभान्वित हो सकें। चलिए दोस्तों, बिना समय आज शुरू करते हैं आज का विषय, जान लेते हैं पूरी खबर को विस्तार से। आइए शुरू करते हैं पहली बड़ी अपडेट खबर से। पहली बड़ी अपडेट खबर निकल, निकल कर आ रही है, JHABUA उपचुनाव में टिकट भूरिया को मिलेगा या नया चेहरा दिखेगा। आइए जान लेते हैं MP POLITICAL NEWS। दोस्तों कांतिलाल भूरिया को दिन देख रहे हैं, शायद उनकी राजनीति से के सबसे बुरे दिन हैं। आदिवासी की राजनीति कांग्रेस के में महत्व केंद्रीय मंत्री और प्रदेश अध्यक्ष पद तक पहुंचेंगे। प-, मुख्यमंत्री पद के दावेदार भी रहे, प-, परंतु अब हालात यह हैं कि वो खुद कांग्रेस में अपने लिए किसी कुर्सी की कल्पना नहीं कर सकते हैं। इधर झाबुआ का उपचुनाव आ रहा है, अब देखना यह है कि कांग्रेस हाईकमान क्या करेगी, क्या वापस भूरिया पर भरोसा जताया जाएगा या नए आदिवासी चेहरे की तलाश शुरू हो जाएगी। विधानसभा चुनाव में बेटा हारा। दोस्तों आपको बता दें कांतिलाल भूरिया ने विधानसभा चुनाव में अपने बेटे विक्रांत भूरिया को मैदान में उतारा था। भाजपा यहाँ अपना सबसे दिग्गज, अ, सबसे दिग्गज नेता आदिवासी नेता दिलीप सिंह भूरिया को खो चुकी है। पार्टी ने यहाँ से विक्रांत के सामने जीएस डामोर को उतारा था। पूरे प्रदेश में कर्ज माफी के वचन की लहर चल रही थी और फिर झाबुआ सीट तो कांतिलाल भूरिया का गढ़ थी। बावजूद इसके कांतिलाल भूरिया चुनाव हार गए। ये बहुत शर्मसार, अ, करने वाला जनादेश था। लोकसभा में खुद उतरे और चित हो गए। दोस्तों विधानसभा चुनाव की बातें खत्म हुई नहीं हुई थी कि लोकसभा चुनाव आ गया। रतलाम झाबुआ संसदीय सीट से खुद कांतिलाल भूरिया मैदान में उतरे। दिलीप सिंह भूरिया के स्वर्गवास के बाद भाजपा के पास कोई नेता नहीं था। कहा यह भी जाता था कि कांतिलाल भूरिया और शिवराज सिंह में दोस्ती काफ़ी गहरी है। सो भाजपा के ने विधायक जीएस डामोर को लोकसभा का टिकट दिया था। रेड कारपेट पर च-, चर्चा थी कि यह टो-, टोकन फाइल, अ, फाइट है, लेकिन क्षेत्र की जनता ने एक बार फिर जनादेश दिया कि उन्हें कांतिलाल भूरिया की पस-, भी पसंद नहीं है। कांतिलाल भूरिया को शर्मसार पराजय का सामना करना पड़ा था। क्या है भ-, भूरिया का भविष्य? दोस्तों आपको, आपको बता दें कांतिलाल भूरिया मध्यप्रदेश के बड़े आदिवासी नेता हुआ करते थे, परंतु जब आदिवासियों में उनकी पकड़ नहीं रह गई। आदिवासियों के कई संगठन भी बन गए जो कांतिलाल भूरिया का खुला विरोध करते हैं। हालांकि कांतिलाल भूरिया के ने कुछ कनेक्शन काफ़ी मजबूत हैं, परंतु इस शर्मनाक हार के बाद वो कनेक्शन भी करंट दे पाएंगे, फिलहाल तो संभव नहीं लगता है। आइए जानते हैं अगली खबर को, बात कर लेते हैं दूसरी बड़ी अपडेट खबर की जो कि निकल कर रही है। EPFO के प्रवर्तक अधिकारी श्याम अखंड रिश्वत लेते गिरफ्तार। UJJAIN-MANDSAUR से खबर है दोस्तों, आपको बता दें केंद्रीय जांच ब्यूरो ने कर्मचारी भविष्य निधि संगठन अर्थात EPFO के प्रवर्तन अधिकारी श्याम अखंड को 2 लाख रुपए की रिश्वत लेते हुए गिरफ्तार किया है। इस मामले में रिश्वत की राशि के लेन देन में मध्यस्थ की भूमिका निभाने वाले वकील को भी गिरफ्तार किया गया है। दोनों आरोपियों को अदालत ने 6 जून तक के पुलिस रिमांड पर सीबीआई को सौंपा है। मामला उज्जैन और मंदसौर का है। जानकारी के मुताबिक रेलवे के एक कंट्रैक्टर के कर्मचारी को की कर्मचारी भविष्य निधि रकम कटौती को लेकर EPFO प्रकरण चल रहा था। इसमें ईपीएफ की राशि का कोई विवाद था। इसके निपटारे के लिए कंट्रैक्टर ने एक वकील बुध बुधवानी को प्रकरण सौंपा था। बुधवानी में EPFO के प्रवर्तक अधिकारी श्याम अखंड के बीच बातचीत की और मामले के निपटारे के लिए 5 लाख रुपए की रिश्वत की बात हुई। इस बीच केंद्रीय जांच ब्यूरो को कर्मचारियों के ईपीएफ की राशि विवाद की सूचना मिली और रिश्वत के लेन देन के पुख्ता सूचना मिलने के पर सीबीआई ने रविवार को कार्रवाई की। बुधनी के ने श्याम अखंड को 2 लाख रुपए की राशि पहुंचाई तो सीबीआई ने दोनों को गिरफ्तार कर लिया। इसमें से एक व्यक्ति मंदसौर और दूसरा उज्जैन में गिरफ्तार किया गया था। आइए बढ़ते हैं आगे, बात कर लेते हैं तीसरी बड़ी अपडेट खबर की जो कि निकल कर रही है। मध्यप्रदेश की सभी जनपदों में जन समस्या निवारण शिविर लगाए जाएंगे, ये कहना है नगरीय विकास मंत्री का। दोस्तों मध्यप्रदेश में नगरीय निकाय चुनाव की तैयारियां शुरू हो गई हैं। नगरीय निकाय एवं आवास मंत्री श्री जयवर्धन सिंह ने प्रभार के राजगढ़ जिले में सभी जनपदों में जन समस्या निवारण शिविर लगाने के निर्देश दिए हैं। इससे पहले मुख्यमंत्री कमलनाथ ने सीएम हेल्पलाइन में लंबित शिकायतों का निपटारा करने के लिए के आदेश दिए थे। आज राजगढ़ में जिला योजना समिति की बैठक में उन्होंने यह कहा है कि जय किसान फसल ऋण माफी योजना में सभी पात्र किसानों को लाभान्वित करेंगे। मोहनपुरा और कुंडालिया बांध परियोजना के विस्थापितों के पुनर्वास के कार्य समय सीमा में पूरे किए जाएंगे। प्रभारी मंत्री ने जिले के ग्राम ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों में निर, निर्बाध पेय आपूर्ति सुनिश्चित करने के निर्देश भी दिए हैं। समिति की बैठक में ऊर्जा मंत्री श्री प्रियव्रत सिंह विशेष आमंत्रित के रूप में शामिल हुए थे। उन्होंने बताया है कि जीरापुर तहसील में मल्टी यूटिलिटी सेंटर बनाया गया जाएगा। बैठक में विशेष आमंत्रित सदस्य विधायक श्री बापू सिंह तंवर, श्री गोवर्धन दांगी, श्री जयवर्धन सिंह और श्री कुंवर कोठार तथा जिला पंचायत अध्यक्ष श्रीमती जसवंत गुर्जर भी शामिल हुई थी।
आइए बढ़ते हैं आगे, बात कर लेते हैं चौथी बड़ी अपडेट खबर की जो कि निकल के आ रही है। रोजा इफ्तार में शामिल हुए मुख्यमंत्री कमलनाथ। दोस्तों आपको बता दें, मुख्यमंत्री श्री कमलनाथ आज जहां अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री श्री आरिफ अकील के निवास पर रोजा इफ्तार कार्यक्रम में शामिल हुए। मुख्यमंत्री ने कहा कि इबादत से बड़ी कोई चीज नहीं होती है। रोजा इफ्तार में राज्यसभा सदस्य श्री दिग्विजय सिंह, आदिम जाति कल्याण मंत्री श्री ओमकार सिंह मरकाम, विधि विधायी कार्य एवं जनसंपर्क मंत्री श्री पीसी शर्मा तथा विभिन्न धर्मों के उपासक भी शामिल हुए थे। मुख्यमंत्री श्री कमलनाथ एवं राज्यसभा सदस्य श्री दिग्विजय सिंह आज भोपाल विकास प्राधिकरण के पूर्व अध्यक्ष मोहम्मद सलीम के निवास पर रोजा इफ्तार कार्यक्रम में शामिल हुए थे। मुख्यमंत्री ने शहर काजी श्री मुश्ताक अली नदवी को फल खिलाया और अन्य रोजेदारों को इफ्तार करवाई थी। गृह मंत्री श्री बाला बच्चन एवं अन्य धर्मों के धर्मगुरु एवं उपासक भी रोजा इफ्तार में शामिल हुए थे। आइए बढ़ते हैं आगे, बात कर लेते हैं पांचवीं और अंतिम बड़ी खबर के बारे में जो कि निकल के आ रही है ATITHI SHIKSHAK समाचार से। दोस्तों आपको बता दें, ATITHI SHIKSHAK आमरण अनशन के दूसरे दिन एक, एक ATITHI SHIKSHAK बेहोश। दोस्तों सीधी में आपको बताते चले कि सीधी में अतिथि शिक्षकों का आमरण अनशन जारी है, वे आमरण अनशन कर रहे हैं। वहां पर अतिथियों की हालत बड़ी खराब है, इसलिए वे क्या क्या है उनकी मांगे, क्या है पूरी जानकारी आइए जान लेते हैं। दोस्तों अतिथि सीधी से खबर है, अतिथि शिक्षकों का आमरण अनशन अनवरत रूप से कल दूसरे दिन भी चालू रहा। कल अनशन के दौरान प्रदेश कार्य समिति सदस्य नोखे लाल तिवारी करीब दो घंटे बेहोश रहे, लेकिन कोई भी डॉक्टरी सुविधा उपलब्ध नहीं हुई। अतिथि शिक्षक नोखे लाल तिवारी ने एक जून से अन्न जल सब त्याग कर दिया था, जिसके कारण कल सुबह से ही उनके स्वास्थ्य में गिरावट आ रही थी और दोपहर दो बजे बेहोश हो गए थे, जिसका कारण करीब दो घंटे बेहोश रहे। अतिथि शिक्षक द्वारा बताया गया है कि अतिथि शिक्षक कई वर्षों से परेशान हैं। अब उन्हें कांग्रेस के वचन पत्र से विश्वास हुआ था कि अतिथि शिक्षकों का भविष्य संवर जाएगा, लेकिन सरकार का रवैया देखते हुए अतिथि शिक्षक हताश हो रहे हैं और आमरण अनशन करने के लिए मजबूर हुए हैं, जिससे हमारा एक साथी बेहोश हो गया है, लेकिन प्रशासन का कोई फिक्र नहीं है। अभी यही कोई नेता या अन्य व्यक्ति करता तो प्रशासन की ओर से कई सुविधाएं प्रदान की जाती थी। आमरण अनशन के करीब 36 घंटे बीत जाने के बाद भी प्रशासन की ओर से कोई डॉक्टर नियुक्त नहीं किया गया। सैकड़ों अतिथि शिक्षक अनशन में बैठे हुए हैं। रविशंकर गुप्ता, अशोक सिंह, शशांक द्विवेदी, कुंवर सिंह, राज राखन साहू, अनिल तिवारी, ब्रजेश तिवारी, लालजी, सुनील सिंह, जिसमें नोखेलाल तिवारी जी के स्वास्थ्य में काफ़ी गिरावट आई है और इस प्रकार से इनका अनशन जारी है और वह अनशन पर बैठे हुए हैं। दर्शकों, इस प्रकार से इस वीडियो में आपको बताया मध्यप्रदेश की आज की बड़ी खबरें जो कि निकल के आ रही थी विभिन्न विभिन्न क्षेत्रों से। हमने पांच बड़ी खबरें पढ़ी, जो जिसमें पहली बड़ी खबर थी JHABUA उपचुनाव में टिकट कांतिलाल भूरिया को मिलेगा या नहीं, नया चेहरा रहेगा उसके बारे में। दूसरी बड़ी अपडेट हमने जानी, EPFO के प्रवर्तन अधिकारी श्याम अखंड रिश्वत लेते गिरफ्तार। तीसरी बड़ी अपडेट के बारे में हमने मध्यप्रदेश के सभी जनपद पंचायतों में जन समस्या निवारण शिविर लगाए जाएंगे, कहना है नगरीय निकास विकास मंत्री जयवर्धन सिंह का। इसी के साथ चौथी बड़ी खबर, कमलनाथ पहुंचे रोजा इफ्तार पार्टी में। और पांचवी और अंतिम बड़ी खबर के बारे में अध्ययन किया हमने ATITHI SHIKSHAKOं के बारे में। तो आशा करते हैं आपको हमारा आज का विषय बस पसंद आया होगा। यदि पसंद आया हो तो लाइक करें और अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करें ताकि सभी जानकारी से लाभान्वित हो सकें। और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस तरह का अपडेट न्यूज़ सबसे पहले प्राप्त करने के लिए हमारे Gyan Mitram News चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन दबा दें जिससे इस तरह का अपडेट न्यूज़ आप तक तुरंत पहुंच पाए और आप उनसे लाभान्वित हो सकें। दर्शकों, आज के वीडियो में इतना ही। हम फिर हाजिर होते हैं नए विषय के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।